Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं सविता। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं B.ed 1st year के पेपर टू का एक टॉपिक जिसका नाम है वंशानुक्रम यानी कि हेरिडिटी। आज की इस क्लास में हम वंशानुक्रम पढ़ने वाले हैं। इसके बारे में अर्थ, इसकी परिभाषा, वंशानुक्रम का बालक पर प्रभाव और साथ ही इसके सिद्धांत व नियम को भी पढ़ेंगे। तो आप क्लास को एंड तक जरूर देखिएगा और इसकी प्रीवियस क्लासेस जो भी हैं आपने अगर उनको नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करें। आज हम देखने वाले हैं वंशानुक्रम का अर्थ क्या होता है, पहले इसको देखते हैं। तो बात करें वंशानुक्रम की तो आप इसके नाम से ही जान सकते हैं, इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वंशानुक्रम सीधे तौर पर वंश से रिलेटेड है, यानी कि हमारे हेरिडिटी से रिलेटेड है। अर्थात इसमें वंशानुक्रम में शिशु के विकास में हमारे माता-पिता की भूमिका तो होती ही है, साथ ही साथ शिशु के माता-पिता के माता-पिता यानी कि हमारे दादा दादी की भी भूमिका होती है, इसलिए इसका नाम वंशानुक्रम है। और मनुष्य के विकास में इसका प्रभाव पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ता रहता है। आगे देखिए, सरल शब्दों में वंशानुक्रम का अर्थ जानेंगे तो वंशानुक्रम का साधारण अर्थ में जैसे के तैसे से या फिर समान के समान से, मतलब जिस प्रकार हमारे माता-पिता होते हैं उसी प्रकार उनकी संतान ही वैसी ही होती है। मतलब जिस प्रकार हमारे माता-पिता हैं वैसे ही हम हैं, वैसे ही उनकी संतान होती है, इसीलिए इसको वंशानुक्रम कहा जाता है। ये बहुत ही सिंपल सा मीनिंग है इसका। अब देखिए मनोवैज्ञानिकों ने क्या कहा है, तो मनोवैज्ञानिकों का यह कहना है कि संतान अपने माता-पिता से शारीरिक गुणों के साथ-साथ मानसिक गुण भी प्राप्त करता है। कहने का मतलब ये है कि हमारा जो बालों का कलर है या फिर हमारी आंखें किस प्रकार हैं, ये हमारा शारीरिक गुण हुआ, ये हम अपने माता-पिता से प्राप्त करते हैं। लेकिन इसके साथ-साथ हमारी मानसिक क्रियाएं किस प्रकार होंगी, हमारी जो बुद्धि है वो तीव्र होगी या फिर धीमी होगी, इसका भी गुण हमें अपने माता-पिता से ही प्राप्त होता है। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है, मतलब उदाहरण के तौर पर ऐसा ये ज़रूरी नहीं है कि हमारे जो माता-पिता अगर मंद बुद्धि हैं तो हम भी यानी कि उनकी संतान भी मंद बुद्धि हो, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। आगे देखिए, संतान शारीरिक एवं मानसिक गुण अपने माता-पिता के अलावा उनके पूर्वजों से भी प्राप्त करता है। कभी किसी-किसी सिचुएशन में ऐसा होता है कि अगर हमारे माता-पिता में किसी प्रकार की बीमारी नहीं है और वो हम पे आ गई है। अगर मान लिया जाए कि कोई बच्चा जिसके अंदर देखने की जो क्षमता है वो कम है, तो वह जो उनके माता-पिता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उनके माता-पिता भी देखने में अक्षम हो, हो सकता है कि उनके दादा-दादी देखने में अक्षम रहे हों, इसलिए पोते पर उनका असर आ गया। तो इस प्रकार हमारे पूर्वजों से भी हमें अनुवांशिकता प्राप्त होती है। इसी प्रक्रिया को अनुवांशिकता भी कहते हैं। अब देखिए वंशानुक्रम की परिभाषा जे ए थॉम्सन के अनुसार वंशानुक्रम की परिभाषा दी गई है। इन्होंने बोला है वंशानुक्रम क्रमबद्ध पीढ़ियों के बीच उत्पत्ति संबंधी संबंध के लिए सुविधाजनक शब्द है। ये जे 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 ए थॉम्सन के द्वारा कहा गया है। आगे देखिए वुडवर्थ के अनुसार क्या परिभाषा दी गई है। वंशानुक्रम में वे सभी बातें आ जाती हैं जो जीवन का आरंभ करते समय व्यक्ति में उपस्थित थीं। ये जन्म के समय नहीं बल्कि गर्भाधान के समय से ही लगभग नौ महीने पहली पहले से ही व्यक्ति में आने लगती है। जब व्यक्ति का निर्माण होने लगता है माँ के गर्भ में, तभी से वंशानुक्रम की प्रक्रिया जो है ये जारी हो जाती है। आगे देखिए जेम्स ड्रेवर के अनुसार वंशानुक्रम की परिभाषा, माता-पिता की शारीरिक एवं मानसिक विशेषताओं का संतानों में संक्रमित होना ही वंशानुक्रम कहलाता है। ये परिभाषा जेम्स ड्रेवर के अनुसार दी गई है। अब हम देखेंगे बालक के विकास में वंशानुक्रम का क्या प्रभाव है। पहला देखिए वंशानुक्रम का मूल शक्तियों पर क्या प्रभाव है। थॉर्नडाइक ने बालक के जीवन और विकास में बालक की मूल शक्तियों में वंशानुक्रम के प्रभाव को वरीयता दी है। थॉर्नडाइक का मानना है कि बालक की जो मूल शक्तियां हैं उनका मुख्य कारण उनका वंशानुक्रम ही है। अब देखिए वंशानुक्रम का शारीरिक लक्षणों पर क्या प्रभाव है। वंशानुक्रम का प्रभाव मानव के शारीरिक लक्षण पर भी पड़ता है। कार्ल पियर्सन वंशानुक्रम के शारीरिक लक्षणों के प्रभाव के संबंध में अपना मत दिया है कि यदि माता-पिता की लंबाई का असर उनकी संतानों में भी पड़ता है, जो कि एक प्रकार का शारीरिक लक्षण है कि हमारे माता-पिता अगर लंबे हैं तो हम भी लंबे होंगे, या फिर अगर हमारे माता-पिता नाटे कद के हैं तो उनके बच्चे भी नाटे कद के होंगे। तो ये था शारीरिक लक्षण पर प्रभाव। अब देखिए वंशानुक्रम का चरित्र पर क्या प्रभाव पड़ता है। डगडेल का वंशानुक्रम का चरित्र पर प्रभाव पर मानना है कि चरित्रहीन माता-पिता की संतान चरित्रहीन होती है और इसी प्रकार अच्छे चरित्र वाले माता-पिता की संतानें भी अच्छी चरित्र वाली होती हैं। तो ये बहुत ही सिंपल था, आपको समझ आ गया होगा। आगे देखिए वंशानुक्रम का बुद्धि पर क्या प्रभाव है।
गोडार्ड ने वंशानुक्रम का बुद्धि पर प्रभाव पर कहा है कि मंद बुद्धि माता-पिता की संतान मंद बुद्धि और तेज बुद्धि के माता-पिता की संतान तेज बुद्धि यानी कि तीव्र बुद्धि की मानी जाती है। अब देखते हैं वंशानुक्रम का महानता पर क्या प्रभाव है। गाल्टन का वंशानुक्रम का महानता पर प्रभाव के बारे में सीधा मत है कि व्यक्ति की महानता का कारण उसकी वंशानुक्रम ही होता है। अब देखेंगे वंशानुक्रम के सिद्धांत और वंशानुक्रम के नियम। पहला है वंशानुक्रम के बीज कोश की निरंतरता के नियम के बारे में बीजमैन का क्या कथन है। मनोवैज्ञानिक वीजमैन ने वंशानुक्रम के बीज कोश की निरंतरता के संबंध में अपना मत दिया है, जिसे वीजमैन के बीज कोश की निरंतरता के नियम के रूप में जाना जाता है। ये जो निरंतरता का नियम है बीज कोश की, इसको क्या किन्होंने दिया है? बीजमैन, ये एक मनोवैज्ञानिक है, इन्होंने इसके लिए एक मत दिया है जो इस प्रकार है। बीज कोश का कार्य केवल उत्पादक कोषों का निर्माण करना है, जो कि बीज कोश बालक को अपने माता-पिता से मिलता है, उसे वह अगली पीढ़ी को हस्तांतरित कर सकता है। इस प्रकार बीज कोश पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है। वंशानुक्रम का समानता का नियम क्या कहता है? वंशानुक्रम के समानता के नियम के अनुसार जैसे हमारे माता-पिता होते हैं वैसी ही उनकी संतान होती है। वंशानुक्रम के समानता के नियम के बारे में मनोवैज्ञानिक सोरेनसन ने अपना मत दिया है कि सोरेनसन के वंशानुक्रम की समानता का नियम का अर्थ और स्पष्टीकरण करते हुए इन्होंने कहा है कि बुद्धिमान माता-पिता के बच्चे बुद्धिमान होंगे, साधारण माता-पिता के बच्चे साधारण और मंद बुद्धि माता-पिता के बच्चे मंद बुद्धि होते हैं। इसी प्रकार शारीरिक रचना की दृष्टि से भी बच्चे माता-पिता के समान ही होते हैं, क्योंकि इस नियम का जो नाम है वो समानता का नियम ही है। तो यहाँ पर आप बहुत आसानी से इसको समझ पा रहे होंगे कि मतलब जिस प्रकार माता-पिता होते हैं उसी प्रकार उनकी संतान भी होती है। अब देखिए वंशानुक्रम का विभिन्नता का नियम क्या कहता है। वंशानुक्रम का विभिन्नता का नियम के बारे में बच्चे अपने माता-पिता के बिल्कुल समान न होकर के उनसे कुछ भिन्न होते हैं। यहाँ पर विभिन्नता की बात की जा रही है, यानी कि जो बच्चे हैं वे माता-पिता से बिल्कुल समान नहीं होते हैं, थोड़ी बहुत विभिन्नता उनमें पाई जाती है। इसी प्रकार एक ही माता-पिता के दो बच्चे भी एक दूसरे से भिन्न होते हैं।
आगे देखिए, वंशानुक्रम का प्रत्यागमन का सिद्धांत क्या कहता है। वंशानुक्रम का प्रत्यागमन के नियम के बारे में बात करें तो बच्चों में अपने माता-पिता के विपरीत गुण पाए जाते हैं। यहाँ पर इस नियम के अंतर्गत बताया जा रहा है कि जो बच्चे होते हैं वे अपने माता-पिता के बिल्कुल विपरीत होते हैं, बिल्कुल अपोजिट होते हैं। वंशानुक्रम के प्रत्यागमन के नियम के बारे में सोरेनसन ने कहा है कि बहुत प्रतिभाशाली माता-पिता के बच्चों में कम प्रतिभा होने की प्रवृत्ति और बहुत कम प्रतिभाशाली के माता-पिता के बच्चों में बहुत कम प्रतिभा होने की प्रवृत्ति ही प्रत्यागमन है, यानी कि बिल्कुल अपोजिट बच्चा होगा अपने माता-पिता से। आगे देखिए, वंशानुक्रम का अर्जित गुणों के संक्रमण का नियम क्या कहता है। वंशानुक्रम का अर्जित गुणों के संक्रमण का नियम के अनुसार माता-पिता द्वारा अपने जीवन काल में अर्जित किए जाने वाले गुण उनकी संतान को प्राप्त ही नहीं होते हैं। मतलब वे जो गुण हैं माता-पिता के द्वारा दिए गए वो अपने बच्चों में अर्जित ही नहीं होते हैं संतान में। लेकिन लैमार्क का इस मत से अलग है। लैमार्क का मत, उन्होंने कहा है कि व्यक्तियों द्वारा अपने जीवन में जो कुछ भी अर्जित किया जाता है वह उनके द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले संतानों को भी संक्रमित करता है। यह मत किसका है तो आप बताएंगे लैमार्क का ये कथन है। अब देखिए, वंशानुक्रम का मेंडल का नियम क्या कहता है। वंशानुक्रम का मेंडल का नियम के अनुसार वर्ण संकर प्राणी या वस्तुएं अपने मौलिक या सामान्य रूप की ओर अग्रसर होती हैं। इस नियम को जेको स्लोवेकिया के मेंडल नामक पादरी ने प्रतिपादित किया था। इनका नाम ग्रेगर जॉन मेंडल था। मेंडल ने बड़ी और छोटी मटरें बराबर संख्या में मिलाकर बोई थी। इन्होंने मटर के ऊपर अपना प्रयोग किया था और क्या किया कि बड़ी और छोटी मटर को बराबर संख्या में इसको बो दिया। उगने वाली मटरों में सारी वर्ण संकर की जाती थी और देखिए मेंडल ने इस वर्ण संकर मटरों को फिर से बोया। इस क्रिया को कई बार दोहराने से अंत में इनको यानी कि मेंडल को वर्ण संकर के बजाय शुद्ध मटर भी प्राप्त होने लगी। तो ये था मेंडल का नियम। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा वंशानुक्रम का नियम, अर्थ, परिभाषा। फिर मिलेंगे अगली क्लास में कुछ नए टॉपिक के साथ। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाली क्लासेस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। धन्यवाद।